एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Devbhumi skill india center में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, आज जो मैं वीडियो लाया हूँ कार वॉशिंग के पंप के बारे में लाया हूँ। आ, ये पंप मैंने नया ख़रीदा हुआ है, इसलिए मैं आपको थोड़ी सी जानकारी देना चाहता हूँ। आप लोग सोच रहे होंगे कि chemical का चैनल बनाया था और वीडियो कोई और डाल रहे हैं, बस कुछ जानकारी देनी थी इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। तो गाइस, ये मैंने वीटो का पंप लिया हुआ है, ठीक है, वीटो वी फिफ्टी फाइव लिया हुआ है और ये मुझे पड़ा पैंतालीस सौ रुपये का, जैसे कि आप रेट देख चुके हैं। अब मैं आपको इसको खोल के दिखाता हूँ, ठीक है, मुझे इसके साथ क्या-क्या मिला है और क्या-क्या ये आता है। और मुझे इसका प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगा और मैंने इसका रिव्यू टाइप का किया है आप लोगों के लिए। तो ये मैंने एक मोबिल ऑयल लिया हुआ है, गेयर ऑयल जिसको बोलते हैं, ये यूज़ किया है, ठीक है, जो मुझे शॉप से दिया गया ढाई सौ रुपये का। और ये इसके रिंग हैं, ठीक है, और ये वाल वाल सब लगे हुए हैं इसमें। और ये पुली है जो आप देख रहे होंगे, और इसके साथ पाइप मिला हुआ है, वो भी आप देख सकते हैं। और ये हमें वाटर सप्लाई के लिए पाइप मिला है जो मशीन में लगता है, टैंक से डायरेक्ट पानी इसी से ही आता है, ठीक है। ये पाइप मिला है डेढ़ से दो मीटर का। अब जो है यही मेन मशीन है जिसको हम पूरा इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल किया जो इसका स्टैंड आता है उसमें मोटर और बेल्ट के साथ हम इसको फिट करेंगे। इसमें इसके अलावा और कुछ नहीं होता है, ठीक है। बहुत आसान होता है ये, चाहे तो आप अपने घर बैठे भी कर सकते हो, ठीक है। और कभी कोई दिक्कत आए तो आप शॉप में जाके भी उनसे फ़िट करवा सकते हो अगर आपको दिक्कत लगती है। तो इसका मॉडल आप देखिएगा, इसमें लिखा हुआ C fifty C S fifty five, ठीक है। तो हम इसको जो मॉडल बोलते हैं वीटो फिफ्टी फाइव बोलते हैं। तो ये जो मशीन है, अब हम अपने मोटर के साथ इसको फिट करेंगे। और आप में से हमारे काफ़ी सारे भाई जो हैं वॉशिंग सेंटर वाले, वो सब इसको बहुत सारी मशीनें यूज़ करते हैं। बहुत सारी मशीनें आती हैं, तो आप उनमें से किसी को भी कोई भी एक अच्छी मशीन ले सकते हैं जो पाँच से छः साल तक लगती है। पाँच छः सात साल तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मेरा जो पहला पंप था वो पाँच से छः साल बहुत अच्छे से चला, ठीक है। हम उसकी उसमें मोबिल ऑयल भी हम टाइम से डालते थे और बाकी जो सर्विस थी वो मैं खुद ही कर लेता था उसको। तो हमने उसको पाँच से छः साल अच्छा चलाया, ठीक है। और ट्रैक्टर ट्रॉली ट्रक व्रक सब आराम से धोता है। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जब भी आप आ, car washing centre का सेटअप लेना चाह रहे हो तो आप तीन एच पी या दो एच पी की मोटर ले लीजिएगा और पंप जो है आप पचास नंबर का ले लीजिएगा, ठीक है। आप सौ नंबर जितना भी ले लो वो प्रेशर उतना ही आएगा, ध्यान रखिएगा प्रेशर उतना ही आएगा, पानी ज़्यादा फेंकेगा बस। तो आप ध्यान रखिएगा ये पचास नंबर का पंप बहुत सक्सेस है। मोस्टली लोग जितने भी लोग यूज़ करते हैं पचास नंबर का पंप लेते हैं, दो या तीन एच पी की मोटर लेते हैं। तो अभी ये जो है हम लोग इसका स्टैंड फिट करवा रहे हैं। ये भी हमारे जो फिट कर रहे हैं हमारे सब्सक्राइबर हैं, लव नाम है इनका, ये हमारे लोकल में ही रहते हैं। तो मुझे इनकी कुछ हेल्प चाहिए थी। मेरा जो स्टैंड था वो अलग साइज़ का था, जो ये पंप नया आया था इसके नीचे का अलग साइज़ का था, तो इन्होंने कुछ जुगाड़ बना के इसी पंप को इसमें बहुत आसानी से देखिएगा फिट कर दिया स्टैंड चेंज करके। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा ताकि मुझे स्टैंड में कोई चेंजेस नहीं करने पड़े। तो उन्होंने अपना थोड़ा सा दिमाग लगाया और यूज़ किया। और बाकी इसमें कुछ इतना कुछ होता नहीं है, ठीक है। और बाकी आप बेल्ट को आपको कैसे लगाना है वो आप थोड़ी देर में देख लेंगे, इसकी बेल्ट कितनी आसानी से लगेगी। बेल्ट को पहले हम पंप को लगाएंगे और बेल्ट को लगा के चेक कर लेंगे, उसके बाद हम पंप को, जो पंप के नट हैं उनको टाइट करेंगे। तो गाइस आप वीडियो में पूरा बने रहिएगा, देखिएगा आप कैसे होता है। तो गाइस ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, ये मैं वीडियो किसी किसी चीज़ के प्रमोशन के लिए नहीं बना रहा हूँ, ये जस्ट फॉर नॉलेज के लिए बना रहा हूँ, ठीक है। मैंने पंप लिया था तो मैंने सोचा कि चलो आप में से कुछ लोग जो नए हैं उनको कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर की जाए किस तरीके से पंप की हम सेटअप करते हैं। तो ये देख, आप देख ही रहे होंगे कि स्टेप बाय स्टेप कैसे कैसे हम इसको यूज़ कर रहे हैं। अभी हम खाली बेल्ट लगा के चेक करेंगे कि पंप और जो मोटर है उसकी दूरी बिल्कुल सेट है कि नहीं है। अगर हमने पहले ही पंप लगा दिया और नट कस दिए, फिर पता लगेगा कि बेल्ट तो लगी नहीं रही है, बेल्ट ढीली हो रही है, तो बाहर फिर से हमें पंप खोलना पड़ेगा। तो इस वजह से हम लोग पहले हमने अब सेट कर लिया बेल्ट लगा के, अब इसके नट कस लेंगे, ठीक है गाइज़। तो गाइज़ इसी तरीके से हम लोग काफ़ी सारी वीडियो अब आगे भी बनाते रहेंगे कार वॉशिंग के लिए। और ये जैसे कि मैंने शुरू में दिखाया था, एचपी का लुब्रिकेंट्स गेयर ऑयल होता है, ये हमें यूज़ करना है। जैसे कि शॉप वाले ने हमें बताया है कि इसको हमें बीस, बीस, बीस घंटे में इसको चेंज कर देना है। तो अब हम इसको यूज़ करने के कुछ टाइम बाद चेंज कर देंगे, ठीक है। फिर धीरे धीरे हम इसको चेंज करते जाएंगे ताकि इसकी जो लाइफ है पंप की, Htp पंप की, और लंबे टाइम तक चल जाए। तो गाइस आप ये देखते रहिएगा, ये पहली बेल्ट हमने लगा दी है, अब हम इसमें दो बेल्ट लगाएंगे गाइस। और एक मैं वीडियो लाने लाला, वाला, वाला हूँ, उसमें हम क्या करने वाले हैं, इस Htp पंप को हम ऑटो कट सिस्टम द्वारा बना देंगे कि हम उसको गन से चलाएंगे। तो गाइस ये जैसे कि आप देख रहे हैं हमारा पंप चल रहा है, कितने अच्छे आरपीएम के साथ चल रहा है, कितनी अच्छी स्पीड से चल रहा है। अब मैं आपको इसका प्रेशर दिखा दूंगा एक बार, ठीक है। और ये वीटो का ही पंप था और दिखने में भी अच्छा है, सिस्टम भी अच्छा है, बड़ा साइज़ है। अब मैं आपको ये दिखाऊंगा, देखिएगा इसका प्रेशर और हमारा ट्रैक्टर धुलाई हो रहा है। हमारे यहाँ मोस्टली किसानी इंडस्ट्रियल एरिया है, तो यहाँ पे बहुत सारे ट्रैक्टर और ट्रक आते हैं, कार्बाइन आते हैं, तो हम मोस्टली इसी पंप से धोते हैं। बहुत आसानी से धुलता है। प्रेशर पानी की प्रेशर बहुत जानदार है, प्रेशर पानी पे मिट्टी पे मारते ही सारी मिट्टी की झड़ जाती है, आप देख रहे होंगे। तो गाइस कुछ इस तरीके से हम लोगों ने आप लोगों के लिए वीडियो बनाई थी। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much for video watching.